परमादर्णिये प्रधानाचारे मोहदेजी, मुख्य अतिती मोहदे आदर्णिये सर्पन्ज सहाब, मेरे दादोसा, सम्मानिये गुरुजनों, गाउसे पदारे हुए महमानों और प्यारे सेह पार्टियों 26 जनवरी को गन तंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है, ये तो हम सब को मालूम है अब इस लोक तंत्र की राह पर चलते चलते हमारे शिक्षा व्यवस्ता किस राह पर आकर खड़ी हो गई है, आज मैं उसके बारे में कुछ निवेदन करना चाहूंगी हमारे देश में दो तरह की शिक्षा व्यवस्ताय चल रही है, अमीरों के लिए अलग, गरीबों के लिए अलग, अमीरों के लिए प्राइविट स्कूल, गरीबों के लिए सरकारे स्कूल मैंने कई बार देखा है, घर पर जब महमान आते हैं, और पूछने पर हम ये बताते हैं, कि सरकारे विध्याले में पढ़ रहे हैं, तो उनके चहरे का रियक्षन भाव एक अलग तरीके का हो जाता है तब मुझे बड़ा दुख होता है, उन सभी लोगों से मैं ये निवेदन करना चाहूंगी, कि आप बहुत बड़ी कलत फैमी में हैं क्योंकि शिक्षा का जो स्त्रोथ है, शिक्षा जहां से आती है, वो आदर्णी ये शिक्षक है शिक्षा उची बिल्डिंगों से, बड़े बड़े गार्डन से, अच्छी बसों में सफर करने से, या एसी रूमों से शिक्षा नहीं आती है, शिक्षा आती है शिक्षकों से और वहाँ पढ़ा रहे सबी शिक्षक, राजस्थान सरकार या किसी भी सरकार द्वारा आयोजित, शिक्षकों को चैनीत करने की परिक्षा में असफल रहे हुए लोग हैं, जिनकों सरकार ने शिक्षक बनने से इनकार कर दिया हैं, वो सबी लोग वहाँ पढ़ा रहे हैं चुने हुए शिक्षक है जिनको राजस्थान सरकार ने शिक्षक बनने के योग के समझा है हमारा स्वबाग्य है कि हम हमें ऐसे ट्रेंड टीचर पड़ा रहे हैं मुझे गर्व है कि हम अच्छे हातों में हैं मेरे दादो सादर्णिय जैसिंग जी देवल यहां विराजे हु हुए हैं और सरकारी विध्यालियों से ही उतेड़ हुए हैं वर्तमान में एक डॉक्टर एक इंजीनियर एक वकील एक बिजनसमेन यहां तक कि इन विध्यालियों में पढ़ा रहे शिक्षक भी अपनी बच्चों को सरकारी विध्यालियों में पढ़ाना नहीं चाहते हैं अखिर क्या कारण है इसका कारण है संसाधनों का अभाव मैं आप गाव वालों से भी एक निवेदन करना चाहूंगी कि कही कोई गर्बा हो गणेश चतूर्ती हो कोई आयोजन हो कोई आरकेस्टा हो या कई धर्णा देना हो तो आप लोग हजारों की संख्या में पहुँच ज अभाव वालों से निवेदन करना चाहूंगी कि जितना जोश अप उधर उन कारेक्रमों दिखाते हैं उतना ही जोश आप इदर इन विद्ध्यालियों के लिए दिखाएं भविश्य में संजोकष हम सरकारी विध्याले में पढ़ रहें छात्रों में से कोई प्रधान मंत्री या और कुछ बन गया तो सबसे पहले तो हम ये कोशिश करेंगे कि भारत की तमाम सरकारी स्कुलों को एक उच्छे स्तर पढ़ ले आए मुझे जो कहना था वो कह दिया मैंने जो कहा वो गलत है या सही मुझे नहीं पता इसका नेड़े तो आप लोग ही कर सकते हैं मेरे जो मन में था वो कह दिया अब मुझे बहुत अच्छा मैसूस हो रहा है जय हिन जय भारत अब मुझे बहुत अच्छा मैसूस